आप 52 वर्ष के राहूल बाबू से और एक्सपेक्टेशन क्या कर सकते हैं? इस देश की मैलाओं की संपत्ती खीचने के अगर कोई बात करता है, तो इससे जादा एक्सपेक्टेशन बावन वर्ष के जो कॉंग्रेस पक्ष के लोग भी बोलते हैं कि हमारा राहूल बाबू अभी समझदार हो गया है, तो बावन वर्ष अगर किसी को समझदारी के लिए लगता है, तो उसमें मुझे कुछ बोलना नहीं है, इस देश का सविधान, कॉप्टर बाबा साहिब हमबेटकर जी, जिस तरीके से इस देश के हर एक व्यक्ति के लिए सविधान लिखा है, जब तक सूरज रहेगा, तब तक सविधान रहेगा और तब तक ये उनके आधिकारों के लिए हम लड़ते रहेंगे, ऐसे बावन वर्ष के समझदार के लिए, अब और पचास साल लगेंगे, कि इस देश की महिलाओं का सोना और समपत्ती छिनने के लिए